बिसमिल्लायरह्मान रहीम स्तनामुलेकूम दोस्तों इसे लेक्चर में हमने मोर्स औफ डेटर ट्रांस्विशन के अंदर सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स की वर्किंग को डिटेल में देखा था आजके लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे एक नया जिसका नाम है टाइब आप डापड़ डापसर डेटर ट्रांस्मिशन के अंदर हम सीडियल और परिलिल स्ट्रांस्विशन की डिटेल देखेंगे तो डिटेज आईए अपने लैक्चर का आगास करते हैं दोस्तों टाइप डड़ डापसर बिटेशन से पहले हमें पता होन इस तरह के पॉसेस को डेटा ट्रांस्पिशन कहा जाता है और याद रखिएगा दोस्तों कम्प्यूटर बिट्स पर काम करता है तो किसी भी दो डिजिटल डिवाइस के दर्मियान डेटा भी बिट्स की शकल में ही ट्रांस्पर होगा So, there are two types of data transmission, data को transfer करने की दो टाइप्स हैं, पहली है parallel transmission and the other one is serial transmission, इसी तरीके से serial transmission की भी दो टाइप्स हैं, synchronous transmission और asynchronous transmission, तो दोस्तों आपिए सबसे पहले parallel transmission की details देखते हैं, difference, parallel transmission की definition को देखते हैं, parallel data transmission involves the concurrent flow of bits of data, यानि ये ऐसी type होती है transmission की, जो एक ही वक्त में एक साथ कई साथी bits, यानि group of bits को send करती हैं, और एक साथ bits को send करने की लिए, एक uses separate communication lines, यानि हर एक bit को एक अलग bus, एक अलग wire के जरीए send किया जाता है, और example, ये sender है, और ये receiver, और ये sender, 8 bit के data को receiver को send कर रहा है, और अगर ये parallel transmission हो रही है, तो ये 8 bits, एक साथ receiver के पास पहुँचेंगी, और हर एक bit के लिए, एक अलग bus, या फिर wire यूज़ होगी, 8 bit data है, तो 8 ही wires यूज़ होगी, इस तरह ये wire 1 है, ये wire 2, और इसी तरीके से ये wire 8 है, और हर एक wire पर 1 bit मौज़ूद होगी, इस तरह ये 8 wires connect होगी receiver से, तो receiver को इस तरह एक वक्त में 8 bits का data एक साथ receive होगा, इसका अगला point देखिए, इस pattern resembles the flow of automobile traffic on a multi-lane highway, यानि parallel transmission multi-lane highway की तरह होती है, जैसे एक road पर इस तरह की lanes मौजूद होती है, इस तरह की lines का जाता है, और जितनी lanes एक road पर बनी होंगी, उतनी cars वहाँ से travel कर सकती है, ऐसे ही parallel transmission में जितनी lines मौजूद होंगी, जितनी wires मौजूद होंगी, उतना ही data एक जगा से दूसरी जगा transfer हो सकता है, इसे लिए internal transfer of binary data in a computer uses a parallel mode, if the computer uses a 32-bit internal structure, all the 32-bits of data are transferred simultaneously on 32-line connections, यानि धुस्तों, computer के अंदर data parallelly ही एक जगा से दूसरी जगा transfer होता है, for example, यह CPU है और यह memory, तो memory से CPU के पास जब data जाएगा, तो parallelly ही जाएगा, यानि एक साथ बहुत सारी bits CPU के पास महुचेंगी एक ही वक्त में, लेकिन कितनी bits एक वक्त में parallelly transfer होंगी, इसका तायून करेगा आपके computer का internal structure, अगर आपका computer 32-bit है, तो वो एक वक्त में एक साथ 32-bits को transfer करेगा, और हर एक bit के लिए अलग wire होगी, तो 32-bits के जरीए 32-bits transfer होगी, दोस्तों, यह CPU है और यह memory, तो इन दोनों के दर्मियान 32-bits मौजूद होगी, तब ही इन पर 32-bits का data send हो सकता है, तो difference, क्योंकि एक वक्त में multiple bits transfer होगी, तो we can say कि इसका transfer rate high होता है, यह fast होती है, दोस्तों, इसका अगला point देखे, Parallel data transmission is not suitable for long distances, दोस्तों, इसको आम तौर पर in the computer जो transmission हो रही होती है, यह उसके लिए suitable होता है, जैसे CPU to memory, CPU to output devices, लेकिन अगर आप एक computer से दूसरे computer में data transfer करना चाहते हैं, और दोनों computers एक दूसरे से fastler पर मौजूद हैं, तो यह transmission उसके लिए suitable नहीं है, क्योंकि इसमें आपको wires भी ज़्यादा required होंगी, और फिर उन wires को manage करना भी difficult काम है, तो दोस्तों, Parallel transmission is expensive, डेर्फिर्ट्स जैसे मैंने आपको बताया कि एक वक्त में अगर 32 bits जाएंगी, तो उसके लिए wires भी 32 ही required होंगी, वो भी बहुत complex होगा, क्योंकि वो इतनी सारी bits को एक साथ स्कीव करने की सलायत रखता होगा, इससे लिए wires और circuit के use की वज़ा से यह बहुत मेंगी पर जाती है, कि बहतरीन example है, printer, as printer are connected to the parallel port of the computer, therefore computer transferred data to printer using parallel transmission board, दोस्तों, printer और computer के दर्मियान parallel transmission होती है, जिसमें computer sender होता है, और printer receiver, और इन दोनों के दर्मियान एक parallel port होती है, जिसकों कि आप देख सकते हैं, कि इस port के अंदर उपर नीचे holes मौजूद हैं, जोकि यह बताते हैं कि यह एक parallel port है, तो इन दोनों के दर्मियान एक parallel port होती है जो के एक साथ बहुत सारी bits को printer तक पहुँचाती है तो friends ये थी parallel transmission अगली टाइप है serial transmission ये ये आम तोर पर सबसे ज्यादा use होने वाली transmission टाइप है parallel transmission में एक वक्त में एक साथ multiple bits को एक end से दूसरे end तक पहुँचाया जाता था जबके serial transmission में एक वक्त में सिर्फ एक ही bit को एक end से दूसरे end तक पहुचाया जा सकता है means it transfers one bit at a time for example ये 8 bits है 00101101 और इन bits को हमें serially transfer करना है sender और receiver के दर्मियान तो दोस्तो parallel transmission के अंदर हम 8 wires के जरिये 8 bits को एक साथ transfer करते थे जबके इसके अंदर हम इन दोनों के दर्मियान यानि sender और receiver के दर्मियान सिर्फ एक ही wire मौजूद होगी जो इन 8 bits को लेका जाएगी तो सबसे पहले इस wire पर जाएगी 0 bit यानि ये bit then other 0, then 1, फिर 0, फिर 1, 1, 0 और आखिर में जाएगी ये 1 bit तो dear friends, इसी लिए हम ये कह सकते हैं कि data is sent sequentially in a bit by bit fashion यानि इसमें 1-1 bit करके data transfer होता है इसी लिए इसमें data transfer rate parallel transmission की निजबत slow होता है parallel में अगर एक second में 8 bits receiver को मिल रही थी तो इसमें वो ही 8 bits, 8 seconds में receiver को मिलेंगी लेकिन क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही wire use होगी तो ये parallel transmission की निजबत कीमत में कम होती है और single wire use होने की वज़ा से it is suitable for short as well as long distances दोस्तों आम तोर पर telephone lines serial transmission को ही use करते हुए data को transfer करती है या पिर अगर आप एक computer से दूसरे computer को data transfer कर रहे हैं तो यहाँ भी serial transmission ही बैस रही है यह था serial transmission यह था serial और parallel transmission और उनके differences अगले lecture में हम serial transmission की मज़ीद types, synchronous और asynchronous की details देखेंगे